तो बेसिकली इस प्रोग्राम में हमें करना क्या है, यूज़र हमें एक कैरेक्टर देगा, हमें उस कैरेक्टर के बेसिस पे बताना है कि वो special symbol है या नहीं है। ठीक है, इसका फर्स्ट पार्ट हम पहले वाली वीडियो में कर चुके हैं, अब हम सेकंड पार्ट कर रहे हैं। इसमें भी वही कंडीशन है कि हमें इसे conditional ऑपरेटर से करना है। ठीक है, conditional ऑपरेटर क्या होते हैं वो भी अभी देख लेंगे। पहले पता करते हैं कि special symbol है या नहीं है कैरेक्टर। तो हर एक कैरेक्टर को एक स्काई वैल्यू मिलती है, तो उस स्काई वैल्यू के बेसिस पे हम पता करते हैं कि वो special symbol है या नहीं है, कि वो लोअर केस है या नहीं है, कि वो अपर केस है या नहीं है। तो अब इसकी एस्काई टेबल देख लेते हैं। तो हम देखते हैं कि सिंबल्स कहाँ से स्टार्टेड है। तो सिंबल देखो हमारे यहाँ स्पेस से स्टार्ट है 32 से, और कहाँ तक है हमारे 47 तक। एक तो यहाँ पर है, और कहाँ पर है वो देख लेते हैं। एक देखो यहाँ पे है 58 से और कहाँ तक है 64 तक। एक ये वाली रेंज है हमारी, एक ये वाली रेंज है जो यहाँ तक आ रही है, और एक रेंज है हमारी, एक ये रही 91 से 96 तक, और एक हो गई हमारे यहाँ 123 से 126 तक। अगर हमारा कैरेक्टर इन रेंज के बीच में लाई करता है तो हमारा वो special symbol है, नहीं तो वो नहीं है। ठीक है, इसे कंडीशन लिख लेते हैं इसकी क्या क्या होगी। तो अगर हमारे पास कैरेक्टर आए greater than is equals to thirty two, thirty two से स्टार्ट है और कहाँ तक जा रही है ये वाली रेंज, 32 से 47 तक। तो 32 and C H is less than is equals to 47। एक तो हमारी रेंज ये हो गई, और, और क्या क्या रेंज हो सकती हैं, और लगाएंगे बीच में। अगली रेंज देखते हैं कहाँ से कहाँ तक है, फिफ्टी एट से, 58 से है, ठीक है। तो सी एच अगर greater than is equals to 58 and character less than is equals to 64, फिर बीच में और लगाएंगे, फिर अगली कंडीशन लिखेंगे कहाँ से कहाँ तक है अगली रेंज। अगली रेंज है 91 से स्टार्ट है, तो कैरेक्टर अगर greater than is equals to 91 and character less than is equals to 96।
और एक और लास्ट रेंज है, और लगाएंगे यहाँ character greater than is equals to, क्या थी अगली रेंज, 123, 123 and character less than is equals to 126। तो ये तो हमारी हो गई पूरी कंडीशन, तो ये हो गई हमारी पूरी कंडीशन। अब अगर ये कंडीशन, अब अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क लगाएंगे और क्वेश्चन मार्क के बाद जो हम लिखते हैं वो ट्रू वाली कंडीशन होती है। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट, अगर कोई भी कैरेक्टर हमारी इस रेंज में आ जाता है तो हम यहाँ लिखेंगे प्रिंट और special symbol, यहाँ लिख देंगे special symbol. और अगर ये कंडीशन हो जाती है फॉल्स, ये तो थी ट्रू के लिए ट्रू, और अगर यही कंडीशन हो जाती है फॉल्स तो हम क्या करेंगे, यहाँ लिखेंगे प्रिंट एफ, प्रिंट एफ लिख के और यहाँ लिखेंगे not a special symbol, not a special, not a special symbol. ठीक है, तो इसके लिए एक प्रोग्राम लिख लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, एक हेडर फाइल लगाएंगे, hash include S T D I O dot H, then main function, यहाँ पे लेंगे इस कैरेक्टर सी एच, और यूज़र से लेने के लिए हम पहले यूज़र को कहेंगे enter a character, scan F करेंगे, परसेंटाइल सी लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने कैरेक्टर लिया है, और सी एच। उसके बाद क्या करेंगे, अब कंडीशन लगानी स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले कंडीशन है सी एच अगर greater than is equals to 32 and C H is less than is equals to 47, एक ही हो गई। अब बीच में और लगाएंगे, then next condition C H अगर greater than is equals to 58 and C H is less than is equals to 64, फिर से और लगाएंगे बीच में, character greater than is equals to 91 and character less than is equals to 96, फिर से एक और, और लगाएंगे और कैरेक्टर अगर greater than is equals to 123 and character less than is equals to 126, इसको पूरे को डाल देंगे, ये पूरी एक कंडीशन है।
अब लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। ठीक है, क्वेश्चन मार्क के बाद क्या लिखना है हमें, प्रिंट एफ special symbol लिख लेते हैं यहाँ पे, special symbol. फॉल्स वाली कंडीशन लिखेंगे, not a special symbol. ये कंडीशन ऊपर की है, ये यहाँ की कंडीशन है, इसके बाद भी लिख सकते हैं या एंटर मार के यहाँ भी कर देंगे। ठीक है, <clears throat> अब इसको रन करके देख लेते हैं। एंटर अ करेक्टर मतलब एंटर अ special symbol, तो मान लेते हैं हमने यहाँ पे डाला एट द रेट और एंटर किया, हाँ special symbol है, special symbol है। यहाँ से ई हटा देते हैं, ये दोबारा से रन करते हैं और हमने यहाँ पे ए डाल दिया इस बार, एंटर किया, not a special symbol.